देखिए दोस्तों, Site पर कंक्रीट बनाने के बेसिकली दो टाइप्स होते हैं। एक जो कि होता है मैनुअल मिक्स, जिसमें कि हम लेबर की मदद से कंक्रीट बनाते हैं। दूसरा होता है मशीन मिक्स, जहां पर कंक्रीट बनवाने के लिए मिक्सर का इस्तेमाल किया जाता है। पर इनके अलावा तीसरी एक चीज होती है जिसे कि कहा जाता है रेडी मिक्स कंक्रीट। अब ये रेडी मिक्स कंक्रीट क्या होता है, क्या यह आपके घर के लिए एक अच्छा विकल्प होता है, इसके क्या फायदे होते हैं और क्या नुकसान होते हैं, इन सभी चीजों के बारे में हम इस वीडियो में देखेंगे। रेडी मिक्स कंक्रीट यानी कि जिसे कॉमनली RMC concrete कहा जाता है, स्टैंडर्ड स्पेसिफिकेशन के आधार पर बैचिंग प्लांट में तैयार होने वाले कंक्रीट को रेडी मिक्स कंक्रीट कहा जाता है। ये जो तैयार कंक्रीट है वो ट्रांजिट मिक्सर की मदद से Site पर लाया जाता है। ये जो RMC concrete होता है ये बहुत ही मजबूत और टिकाऊ कंक्रीट होता है, क्योंकि अगर हम मैनुअल मिक्स या फिर मशीन मिक्स की बात करते हैं तो वहां पर मिश्रण कम या फिर ज्यादा हो सकता है, पर यहाँ पर पानी से लेके आपके सीमेंट, एग्रीगेट और सैंड, इन सभी चीजों का प्रोपोर्शन एकदम प्रॉपर तरीके से लिया जाता है, जिस वजह से ये कंक्रीट बहुत ही अच्छा क्वालिटी का माना जाता है। अब अगला सवाल जो कि आपके दिमाग में आया होगा कि इसका कॉस्ट कितना है। तो देखिए दोस्तों, अगर आप ऐसा RMC concrete मंगाते हैं तो आपको 5000 से लेके 7000 रुपए पर एम क्यूब के हिसाब से रेट लग सकता है। और अगर हम इस RMC truck की कैपेसिटी की बात करें तो आपको 5 से लेके 7 एम क्यूब तक इसमें कंक्रीट मिल सकता है। अब बात करते हैं इस RMC concrete के एडवांटेज की। देखिए दोस्तों, इस कंक्रीट का सबसे मेन एडवांटेज ये होता है कि इसकी क्वालिटी बाकी सभी कंक्रीट से बहुत ही अच्छी होती है। जैसा कि आपने देखा होगा, Site पर कंक्रीट बनाते समय बहुत सारी चीजों के लिमिटेशंस आ जाते हैं, जैसे कि कभी कभी लेबर जो है काम करने में आसानी हो इसके लिए कंक्रीट में बहुत ज्यादा प्रमाण में पानी मिक्स कर देते हैं, और तो और कभी कभी प्रोपोर्शन भी प्रॉपर तरीके से नहीं मिल पाता है। तो ये चीज आपके RMC concrete के साथ बिल्कुल भी नहीं होती है। फिर चाहे आपके कंक्रीट में इस्तेमाल होने वाला सीमेंट हो, पानी हो, सैंड हो या फिर एग्रीगेट हो, सभी चीजों का प्रमाण एकदम सटीक तरीके से लिया जाता है, जिसके कारण आपको अच्छी गुणवत्ता वाला कंक्रीट मिल पाता है। और इस कंक्रीट में आपको ग्रेड की भी चिंता करने की आवश्यकता नहीं होती है। आप अपने रिक्वायरमेंट अनुसार उन्हें ग्रेड बता सकते हैं और उस हिसाब से आपको ग्रेड मिल जाएगी, फिर चाहे वो M15 हो या फिर M20 हो या फिर M25 हो। अब इस RMC concrete का दूसरा सबसे बड़ा फायदा यह है कि आप हाईली ट्रैफिक वाले एरिया में इस कंक्रीट का आराम के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि आपको पता होगा, अगर आपकी रोड Site है या फिर कोई हाईली ट्रैफिक वाले एरिया में आपको कंक्रीट करना है तो वहां पर कंक्रीट करना कितना मुश्किल होता है। सबसे पहली चीज, वहां पर मटेरियल स्टोरेज करना मुश्किल होता है। दूसरी चीज, वहां पर मिक्सर लगा के कंक्रीट करने में बहुत ज्यादा टाइम लग सकता है। तो इसीलिए ऐसी जगह पर सबसे बढ़िया ऑप्शन आ जाता है रेडी मिक्स कंक्रीट, जिसका इस्तेमाल करने की वजह से आपको कोई भी मटेरियल स्टोरेज करने की आवश्यकता नहीं होती है और आपका काम जल्दी कंप्लीट हो पाता है। और काम जल्दी कंप्लीट होने के कारण RMC concrete का इस्तेमाल हाई राइज प्रोजेक्ट में बहुत ज्यादा प्रमाण में किया जाता है। और कुछ जगह पर तो आपने देखा होगा जहां पर बड़ी स्कीमें चलती है वहां पर Site के लोकेशन पर ही बैचिंग प्लांट को फिक्स किया जाता है। अगले एडवांटेज के बारे में अगर हम बात करें तो RMC concrete की वजह से आपको जो लेबर कॉस्ट लगने वाला होता है वो डेफिनेटली रिड्यूस हो जाता है, क्योंकि जैसे कि हम रेगुलर स्लैब के समय देखते हैं कंक्रीट मिक्सर का इस्तेमाल किया जाता है तो वहां पर हमें बहुत सारे लेबर की आवश्यकता होती है, वैसा इस RMC concrete के साथ नहीं होता है।
इसी वजह से जो लेबर का कॉस्ट है वो डेफिनेटली रिड्यूस हो जाता है। RMC concrete का अगला एडवांटेज ये होता है कि इसकी वजह से एयर और नॉइज पोल्यूशन डेफिनेटली रिड्यूस हो जाता है। और जैसा कि हम रेगुलर स्लैब के टाइम पे देखते हैं बहुत ज्यादा प्रमाण में मटेरियल का वेस्टेज चला जाता है, ऐसा रेडीमिक्स कंक्रीट के साथ बिल्कुल भी नहीं होता है। यहाँ पर वेस्टेज जो है वो ना के बराबर होता है। देखिए दोस्तों, ये जो रेडी मिक्स कंक्रीट होता है ये डेफिनेटली आपके कंक्रीटिंग वर्क के लिए बहुत ही अच्छा विकल्प होता है। तो ये कंक्रीट इतना ही अच्छा है तो क्यों सभी लोग इसका इस्तेमाल नहीं करते हैं, क्यों आज भी सिर्फ बड़े प्रोजेक्ट के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो अब हम जानते हैं दोस्तों कि इस रेडी मिक्स कंक्रीट को इस्तेमाल करने के क्या क्या लिमिटेशंस होते हैं। सबसे पहली चीज ये आ जाती है कि जब भी कोई बैचिंग प्लांट को लगाया जाता है तो उस बैचिंग प्लांट को लगाने के लिए इनिशियल इन्वेस्टमेंट बहुत ही ज्यादा होता है। अगर हम अगले पॉइंट के बारे में बात करते हैं जो कि है कॉस्ट, तो रेडी मिक्स कंक्रीट जो है वो रेगुलर कंक्रीट से थोड़ा सा महंगा होता है, इस वजह से लोग उसका खास करके ज्यादा इस्तेमाल नहीं करते हैं। अगर आप Site पर कंक्रीट बनाते हैं तो उसकी लागत कम आती है, तो एक बड़ा कारण है जिसकी वजह से लोग आज भी RMC concrete का इस्तेमाल नहीं करते हैं। इन्हीं कारणों की वजह से ये जो रेडी मिक्स कंक्रीट होता है ये छोटे प्रोजेक्ट के लिए सुटेबल नहीं माना जाता है। पर जहां तक बात आती है बड़े प्रोजेक्ट की, तो वहां पर रेडी मिक्स कंक्रीट एक सबसे बढ़िया विकल्प होता है, क्योंकि काम बहुत ही तेजी के साथ कंप्लीट हो पाता है और कंक्रीट की गुणवत्ता भी आपको अच्छी मिल पाती है। तो इसी वजह से बड़े प्रोजेक्ट में डेफिनेटली RMC concrete का इस्तेमाल किया जा सकता है। तो ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कर दीजिए, चैनल पे अगर आप लोग नए आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए, और अगर आपके कोई सवाल है या फिर सुझाव है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए, और इन तीनों वीडियो में से कोई एक वीडियो आपके जरूर काम में आ सकता है, तो उसे देखना ना भूलें।